नमस्कार। साथियों, आज हम सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम पर चर्चा करने जा रहे हैं। ये कार्यक्रम बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम है स्वास्थ्य की दृष्टि से और हम सभी के लिए स्वास्थ्य बहुत महत्वपूर्ण है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि स्वास्थ्य की प्राथमिकता का जो लक्ष्य सरकार ने रखा है, उसके आधार पर सरकार बहुत सारे प्रयास अपने समय समय पर करती रही है और NIOS भी इस क्षेत्र में सामुदायिक स्वास्थ्य प्रशिक्षण कार्यक्रम रन करता है अपना ऑल ओवर इंडिया। तो इस कार्यक्रम में ख़ासतौर से बिहार सरकार के साथ जो ये कार्यक्रम रन किया गया है बिहार स्टेट में, स्पेशली स्वास्थ्य जो कार्यकर्ता हैं इनको प्रशिक्षित करने के लिए, तो ये उन्हीं कार्यक्रम से संबंधित आज हम इस पर चर्चा करने जा रहे हैं। हम आपको बता दें कि आज इस स्वास्थ्य से संबंधित कार्यक्रम पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा जी मौजूद हैं स्टूडियो में, जो आप एक निदेशक हैं गोपाल हॉस्पिटल पटना से और एक वरिष्ठ शल्य चिकित्सक हैं। मैं उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डॉक्टर साहब, आपका स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
हम आपको ये भी बता दें कि डॉक्टर साहब हमारे इस पाठ्यक्रम की कई चीज़ों से एक साथ जुड़े रहे हैं और उन्होंने इसमें लेखन का काम किया है, इसमें उन्होंने संपादन का काम किया है और अभी भी सीधे जुड़े रहे हैं। उन्होंने लोगों के उस समय एडमिशन कराए, स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को उनको जानकारी दी और बहुत सारा सहयोग उन्होंने किया, जिसकी वजह से आज बाईस हज़ार कार्यकर्ता सीधा प्रशिक्षण प्राप्त करने जा रहे हैं, जिनका ये प्रशिक्षण सत्र लगभग समापन की ओर है और इनकी परीक्षा भी बहुत जल्द यानी जनवरी 2019 में आयोजित की जाएगी और प्रैक्टिकल भी वहीं पर उनका जो प्रशिक्षण केंद्र है उन पर होगा। तो आज हम इस बारे में चर्चा करें कि आप अब तक जो इस सत्र में पढ़ चुके हैं, जो आपने प्रशिक्षण लिया है, तो चूँकि प्रशिक्षण लेने के बाद में हर एक स्थिति में आपको अपने एग्ज़ाम से संबंधित उसमें गुजरना होता है, तो आपको परीक्षा तो देनी ही है, तो इससे संबंधित कुछ टिप्स आपको डॉक्टर साहब से मिलेंगे। तो हम आपको बताएं कि सबसे पहले आपने इस पाठ्यक्रम में तीन पेपर्स को पढ़ा है, वो कौन-कौन से पेपर हैं तीन, आप जैसा कि जानते भी हैं। डॉक्टर साहब, वो किस तरह से हमने उसको अपने इन सिलेबस में विभाजित किया है।
धन्यवाद चौहान साहब। इस कार्यक्रम में मुझे आकर बहुत अच्छा लग रहा है, खासकर तब जबकि पूरे बिहार ही नहीं पूरे देश में ही चिकित्सकों की कमी है और इस चिकित्सकों की कमी को तत्काल तो पूरा नहीं किया जा सकता, लेकिन अपने स्वास्थ्यकर्ताओं को प्रशिक्षित करके हम बहुत दूर तक इस खाई को पाट सकते हैं और आम जनता तक स्वास्थ्य की बुनियादी चीज़ों तक पहुंचा सकते हैं। तो ये जो पाठ्यक्रम है, चूँकि इसके संपादन में मैं रहा हूँ तो मुझे मालूम है इसके पूरे कुल तीन भाग बनाए गए हैं। एक तो ये जो आधारभूत जीव विज्ञान है, जिसकी बुनियादी जानकारी के बिना बीमारियों और इसके बारे में जानना लोगों के लिए मुश्किल है, इसलिए इसका पहला भाग आधारभूत जीव विज्ञान के बारे में बताया गया है। दूसरा है मातृत्व एवं बाल स्वास्थ्य की देखभाल, ये भी बड़ा महत्वपूर्ण है, इसलिए कि हर स्त्री गर्भवती होती है, बच्चे पैदा करती हैं, तो उनसे बहुत सी चीज़ें जो हालात की ये तो नॉर्मल प्रोसेस है, लेकिन बावजूद इसके बहुत से कॉम्प्लिकेशंस उसमें होने के डर रहते हैं। इससे जागरूक रह के हम लोग बचा सकते हैं। हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता इसमें अपनी भूमिका निभाते हैं, इसलिए विषय दो में ये बात रखी गई है। तीसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है कि आपातकालीन स्थितियों में हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकते हैं, खासकर तब जबकि सुदूर सुदूर गांव में जहां चिकित्सक का सख्त अभाव है, जहां लोग पहुंचते नहीं हैं, जहां डॉक्टर हैं भी नहीं उतने अवेलेबल और गांव में रहना भी नहीं चाहते, वैसी स्थिति में उस गांव के कार्यकर्ता बहुत से इमरजेंसी घटनाओं को कुछ बुनियादी सलाह और इन चीज़ों के सहारे देखभाल रोकथाम कर सकते हैं। तो तीसरे विषय में इसकी चर्चा की गई है।
डॉक्टर साहब, आपने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी और आपने बताया कि ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता कितने महत्वपूर्ण हैं हमारे लिए। तो देश भर में वास्तव में स्वास्थ्य से संबंधित यदि हम बात करें तो बहुत सारी आज भी ऐसी जगह हैं जहां मेडिकल फैसिलिटीज़ बहुत कम हैं, तो वहाँ पर स्वास्थ्य कार्यकर्ता की जो भूमिका है वो बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है। और जैसा कि आपने बताया कि जो ऐसी जगहों पर जहाँ पर कि कभी भी आपातकालीन स्थिति है और वहाँ यदि कोई किसी तरह की और फैसिलिटीज़ नहीं है, तो वहाँ पर ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता एक तरह से जो डॉक्टर और पेशेंट है उसके बीच में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, उसको एक आपातकालीन उपचार दे करके और उसकी जीवन रक्षक का ये काम करते हैं। तो ये तो बात हुई कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता जो है वो कितने महत्वपूर्ण हैं और ग्रामीण परिवेश में ख़ास तौर से जहाँ पर कि कई बार रात बिरात जब समस्या होती है तो वो एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हुए चिकित्सा में बड़ा अच्छा काम करते हैं। तो ये साथ में हम आपको ये बता दें कि इस पाठ्यक्रम से संबंधित जो जानकारी की बात है तो इसमें क्या-क्या तीन जो भाग डॉक्टर साहब ने बताया कि आधारभूत जीव विज्ञान इसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है।
मातृत्व एवं बाल स्वास्थ्य की देखभाल, ये अपना सेकंड पेपर है। और थर्ड पेपर रोगों व आपातकालीन स्थितियों में निवारण एवं प्रबंधन। तो ये तीनों ही जो पार्ट हैं बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो हम ये डॉक्टर साहब से जानना चाहेंगे कि जो हमारा पहला पेपर है, प्रथम प्रश्न पत्र आधारभूत जीव विज्ञान, तो इसमें डॉक्टर साहब हमने क्या अपने जो हमारे शिक्षार्थी हैं उनके लिए हमने दिया है?
ये बढ़िया सवाल आपने पूछा है। आधारभूत जीव विज्ञान के बिना हम किसी भी बीमारी को समझने में बड़ी दिक्कत होगी। इसके बारे में हम थोड़ी सी बात चर्चा करते हैं, कुछ टिप्स बताते हैं हम विद्यार्थियों को जो परीक्षा में अपेयर होने जा रहे हैं उनके लिए। उसके पहले हम दो तीन बातें बताना चाहेंगे कि किताब की शुरुआत में दो पेज बना हुआ है जिसमें डूज एंड do nots की चर्चा की गई है।
जी।
हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। ये मैं बार बार इसलिए जोर दे रहा हूँ क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता चिकित्सक की भूमिका अदा करने के क्रम में कई बार अपनी सीमा का उल्लंघन कर जाते हैं, जिसके चलते लाभ की बजाय रोगियों को हानि उठाना पड़ता है। तो उन्हें ये बात बार बार स्मरण रखना चाहिए कि मुझे क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। इसकी पूरी सूची विस्तार से शुरू, किताब की शुरुआत में ही दी गई है। एक तरफ डूज क्या करना है और दूसरी तरफ डू नॉट्स क्या नहीं करना है, इस बात को खास ध्यान देना है। अब आते हैं हम लोग अपने टॉपिक पर और कुछ ऐसे टिप्स जो उन्हें परीक्षा में कारगर होगा उनके लिए। तो सबसे पहला है आधारभूत जीव विज्ञान। आधारभूत जीव विज्ञान में हमें अपने शरीर की बनावट की जानकारी होनी चाहिए कि हमें हमारा शरीर कैसा है, उसमें कितनी हड्डियां हैं, उसमें कितने सिस्टम्स हैं, हमारे शरीर की बनावट कैसी है, उसमें कहाँ-कहाँ बीमारियां पैदा हो सकती हैं, किन-किन जगहों पे कौन-कौन सी बीमारी हमारे किन-किन अंगों को प्रभावित करते हैं, हमारे किस-किस सिस्टम्स को प्रभावित करते हैं। तो ये तभी जान पाएंगे जब हमें मूलभूत जीव विज्ञान की जानकारी रहेगी। तो इसकी शुरुआत में ही ये बात बताई गई है कि हमारा शरीर क्या है, शरीर के अलग-अलग भाग, हमारे सिर का भाग, हाथ, पैर, धड़, और इसके अलावा हमारे सिस्टम्स, अलग-अलग सिस्टम हमारे शरीर में काम करते हैं, जैसे सेंट्रल नर्वस सिस्टम, हमारे दिमाग और स्नायु तंत्र हमारे शरीर के भीतर जा कर के तमाम तरह के सेंसरी और मोटर फंक्शंस को करते हैं। इसकी चर्चा संक्षिप्त रूप से उसमें की गई है। ये बुनियादी जानकारी होनी चाहिए। उसमें संबंधित भी बहुत सी बीमारियां होती हैं जो आगे के विषय में बताए जाएंगे। फिर इसके अलावा हमारा कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, यानी कि हमारे रक्त संचरण, हमारे हृदय से रक्त निकलता है, कहाँ कहाँ जाता है, शरीर के विभिन्न कोशिकाओं तक वो कैसे पहुँचता है, वहाँ पे उपापचयी क्रियाओं में कैसे मदद करता है, ऑक्सीजन वहाँ तक कैसे पहुँचता है, ऑक्सीजन ये रक्त का शोधन हमारे फेफड़े में कैसा होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में, जिसमें कि हम सांस लेते हैं, सांस के रास्ते ऑक्सीजन जाता है, वो रक्त को शोधित करके वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैसे शरीर की विभिन्न कोशिकाओं ऊतकों तक होता हुआ पहुंचता है, ये सब की चर्चा उसमें विस्तार से तो नहीं लेकिन संक्षिप्त रूप से की गई है, जो उनके लिए काफ़ी उपयोगी होगी। ऐसा ही एक्सक्रीटरी सिस्टम है, वैसा ही हमारा नर्वस सिस्टम का अलग अलग पार्ट है, सेंसरी सिस्टम, पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम, ये सब सिस्टम की उसमें जानकारी दी गई है। उनको जो परीक्षार्थी हैं उन्हें चाहिए कि इन चीज़ों पे को एक बार रिवाइज़ कर लें। उसमें जो पाठ्यक्रम के अंत में जो प्रश्न और उत्तर दिए गए हैं उन प्रश्नोत्तरी को भी एक बार देख लें, ताकि उनको परीक्षा में जो थ्योरी पेपर होंगे उसमें उन्हें बताने में सहूलियत होगी। इसके अलावा उस टॉपिक में और भी चीज़ों की चर्चा है, सामान्य रोगों की चर्चा की गई है और न्यूट्रिशन की चर्चा की गई है, कितने विटामिन्स हैं जो हमारे शरीर के लिए उपयोगी हैं, कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन्स, मिनरल्स और पानी के अलावा हमारे पास फाइबर्स की कितनी उपयोगिता है, इन सबों की उसमें जानकारी दी गई है। किन किन विटामिन्स की कमी से क्या क्या बीमारियां होती है, इसकी भी चर्चा की गई है। और हम अपने खास करके गांव में आप कार्य ये काम कर रहे हैं तो गांव में काम करने के दौरान आपको मालूम होगा कि जो वहाँ की स्त्रियां हैं वो अधिकतर protein deficiency, fat deficiency, vitamin deficiency, iron deficiency, इन सबों से जूझती रहती हैं। ये सिंपल सप्लीमेंटेशन जो सरकार की तरफ से आसानी से उपलब्ध है, उन्हें उपलब्ध करा के उनको जानकारी के अभाव में जो नहीं है, ये सबकी जानकारी उसमें दी गई है। उन बीमारियों के बारे में आप उसमें पढ़ेंगे, हमारा भोजन कैसा होना चाहिए, उन्हें संतुलित भोजन के बारे में बताएं, किस भोजन में कौन कौन से विटामिन उपलब्ध होते हैं। इसके अलावा उसमें योग और व्यायाम की चर्चा है। आज हम लोग खास करके जो तेज़ी से बढ़ता हुआ हमारा जो जीवन शैली, बदलता जीवन शैली है, इसमें योग और व्यायाम की बड़ी भूमिका हो जाती है। हम लोग कुर्सी पर बैठ के काम करते हैं, सेडेंट्री वर्कर हैं, तो बहुत सी बीमारियों को, बीमारियां, नई नई बीमारियां जन्म ले रही है। योग और व्यायाम को अपने जीवन में शामिल करके, और आप स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं तो हम आम लोगों को भी शामिल करके आप बहुत सी बीमारियों से उनको बचा सकते हैं। इस बारे में भी जानकारी दी गई है, उसको एक बार रिवाइज़ कर लें, उनके प्रश्नों के उत्तर तैयार कर लें, ये आपको बड़ा अच्छा रहेगा, क्योंकि परीक्षा में प्रैक्टिकल में भी और थ्योरी में भी दोनों में आपको ये काम देगा। इसके अलावा योग के द्वारा हम लोग सामान्य रोगों का इलाज कर सकते हैं। बहुत से जोड़ के दर्द हैं, सांस के रोग हैं, ये सबों में विभिन्न आसनों के द्वारा, प्राणायाम के द्वारा हम इन रोगों पे बहुत दूर तक योग थेरापी दे सकते हैं।
उन जानकारियों को एक बार रिवाइज कर लें, परीक्षा में काम देगा और आपके व्यवहारिक जीवन में भी काम देगा।
हाँ, बिल्कुल डॉक्टर साहब, आपने जो बताया कि बहुत ही एक सुंदर तरीके से आपने इस आधारभूत जीव विज्ञान में इन सारे टॉपिक्स पर चर्चा की। आपने बताया कि किस प्रकार ये टॉपिक्स हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। तो यहाँ जो एग्ज़ाम की दृष्टि से यदि हम बात करें तो निश्चित रूप से हमें अपने सारे सिस्टम्स की जानकारी होनी चाहिए। हमारी बॉडी किस तरह से काम करती है और बॉडी में सेल्स का स्ट्रक्चर उसमें दिया है तो आपको पता होना चाहिए सेल में क्या आता है, सेल के बारे में ज़रूर पूछा जा सकता है। और सिस्टम्स में ज़रूर निश्चित रूप से एक दो जो लॉन्ग आंसर जो क्वेश्चन है वो आएंगे आपके। और तीन तरह के इसमें क्वेश्चन खासतौर से रखे गए हैं, जिसमें मल्टीपल चॉइस आपका कुछ मिलेगा, कुछ शॉर्ट वेरी शॉर्ट आंसर और कुछ शॉर्ट आंसर और लॉन्ग आंसर टाइप के क्वेश्चन इसमें होंगे। तो जैसे कि हमारा शरीर और प्रतिरक्षा प्रणाली है, तो इसमें निश्चित रूप से जो इम्यून सिस्टम है उसकी बात की गई है। तो आपको पता होना चाहिए कि हमारा शरीर जो है वो बीमारियों से लड़ने की क्षमता रखता है। तो एक नेचुरल इम्यूनिटी होती है, एक आर्टिफिशियल इम्यूनिटी होती है। तो आपने ये सब पढ़ा होगा और आपको पीसीपी के द्वारा भी जो लेक्चर मिला होगा उसके बारे में भी आपको जानकारी मिली होगी। साथ में जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जिसकी हम बात करते हैं स्वास्थ्य को लेकर के, तो स्वास्थ्य तभी आपका ठीक रह सकता है जब आपकी स्वच्छता ठीक हो। तो स्वास्थ्य की जो डेफिनेशन है डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग क्या है और वैसे क्या उसमें हम लोग मानते हैं, इंडियन उसमें किस तरह से दिया है, तो ये सारी चीज़ें हमको जानकारी में होना चाहिए। और स्वच्छता के बारे में भी वो पिलर्स कौन-कौन से हैं जिसके आधार पर हम स्वास्थ्य को ठीक रख सकते हैं, तो ये सारी चीज़ें हमें जानना बहुत ज़रूरी है। एक इम्पोर्टेंट जो टॉपिक इसमें दिया गया है सामान्य रोग, क्योंकि अक्सर कोई ना कोई परेशानी जब हो जाती है हमें, हल्का सा बुखार हो गया, कोल्ड कफ, पेट का दर्द हो गया, तो कई बार हम क्या है कि तुलसी के पत्ते, चाय पानी कुछ लेकर के अपने आप को ठीक करने का प्रयास करते हैं। कई बार हम जो है गर्म पानी में एक चम्मच शहद लेकर के सुबह या दो तीन गिलास रोज़ाना पीने में अपना इस्तेमाल करते हैं, थोड़ी सी एक्सरसाइज करते हैं। और भी कई तरह की इसमें जो औषधियाँ जो एक आयुर्वेद के अकॉर्डिंग कहिए या थोड़ा सा घरेलू उपचार के अकॉर्डिंग कहिए, उन औषधियों का भी थोड़ा सा वर्णन आता है जो एक तरह से हमारे घर में ही उपलब्ध होती हैं, तो उसके द्वारा हम घरेलू उपचार भी करते हैं। तो इस पर भी एक बड़ा अच्छा क्वेश्चन बन जाता है, सामान्य रोग क्या है, उनका आप निवारण कैसे करेंगे और उनके घरेलू उपचार लिखिए, या फिर छोटे-छोटे दो तीन चार उस पर जो है घरेलू उपचार से संबंधित आपको क्वेश्चन मिल सकते हैं। और हमारा भोजन, इसके बारे में जैसा डॉक्टर साहब ने बताया, डॉक्टर साहब संतुलित आहार के बारे में आप जैसा बता रहे थे, संतुलित आहार के बारे में एक थोड़ा सा शिक्षार्थियों को।
एक्सप्लेन थोड़ा सा करेंगे।
संतुलित आहार बड़ा ज़रूरी टॉपिक है और ये अगर हम अपने मरीजों को बताते हैं, मरीजों को खास करके आप गाँव में जो काम करते हैं, जो स्वस्थ लोग भी जिन्हें सामान्य तौर पे हम स्वस्थ गिनते हैं, बहुत सी बीमारियाँ छिपी रहती है, उन लोगों को अगर हम संतुलित आहार के बारे में बताते हैं तो बहुत सारी जाने अनजाने बहुत सी बीमारियों को की रोकथाम हम कर देते हैं। हमारे संतुलित आहार हमारे शरीर के प्रतिरक्षण प्रणाली को भी बूस्ट करती है, जिससे हमारे शरीर में रोगों से लड़ने की ताकत भी आती है और हम बहुत सी चीज़ों से बच सकते हैं। थोड़ी सी चर्चा इस पर, थोड़ी विशद चर्चा इस पर करते हैं। हमारे शरीर के लिए सात चीज़ें बड़ा महत्वपूर्ण है, इम्पॉर्टेंट है जानने का। एक जो कार्बोहाइड्रेट है, जो हमारी ऊर्जा का सबसे मुख्य स्रोत है, जो हमारे चावल, दाल, आलू, इन चीज़ों के रास्ते हमारे शरीर के भीतर पहुंचता है और उसका हम उपयोग करते हैं। इसके अलावा जितने भी अनाज हैं सब कार्बोहाइड्रेट से रिच रहते हैं। दूसरा है वसा यानी फैट। फैट के लिए हम लोग जितने तिलहन चीज़ें हैं, सरसों है, तिल है, तीसी है, ये सब चीज़ें और भी बहुत से मूंगफली है, ये सब चीज़ों से हम फैट लेते हैं। इसके अलावा गाय के दूध में फैट है, वो मक्खन के सहारे लेते हैं, घी के सहारे लेते हैं। इस तरीके से हम तेल अपने शरीर में पहुंचाते हैं जो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। ये तेल के बारे में बहुत सारे कन्फ्यूजन्स हैं जो हम चाहेंगे कि दूर कर दें। यहाँ पे तेल के बारे में कन्फ्यूज़न ये है, चूँकि आज हम लोगों का सेडेंट्री वर्क ज़्यादा बढ़ गए हैं, कुर्सी पर बैठ के काम करने की आदत ज़्यादा बढ़ गई है, तो तेल वगैरह नुकसानदेह है, लेकिन वह इतना नुकसानदेह नहीं है जितना हम लोग सोचते हैं। हमारे लिए तेल उतना ही ज़रूरी है, चूँकि तेल के बगैर हम लोग जितने फैट सोल्यूबल विटामिन्स हैं वो नहीं हमारे शरीर में पहुंचेगा तो बहुत सी बीमारियां हो जाएगी। आज डाइटिंग के चक्कर में बहुत से लोग फैट का बिल्कुल उपेक्षा कर देते हैं और बहुत सी बीमारियों को अपने यहाँ निमंत्रण दे करके बुला लेते हैं। इसलिए हमारे शरीर में फैट भी ज़रूरी है और फैट के रास्ते भी एनर्जी प्राप्त करना ज़रूरी है। तो उसमें उसके साथ हम लोग vitamin E, vitamin D, vitamin A, vitamin K, ये सब फैट फैट सोल्यूबल विटामिन है जो हम तैलीय पदार्थों के सहारे ही हमारे पास पहुंचते हैं। घी, तेल ख़ास तौर पे ये इसके लिए स्रोत हैं। ये क्या
जो अगर डॉक्टर साहब यहाँ पर मैं आपको इंटरप्ट करना चाहूँगा, ऐसी विटामिन्स जो जैसे आपने बताया कि फैट सॉल्युबल विटामिन्स हैं, यदि आप फैट बिल्कुल नहीं ले रहे हैं तो जैसा आप बता रहे हैं कि इन विटामिन्स का हमारे शरीर में जो एक कमी है वो कमी और बढ़ती चली जाएगी और इसको हाँ। हम पूरा करना हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा। तो इसलिए ये आपको सभी को जानना बहुत ज़रूरी है कि डॉक्टर साहब ने जैसा बताया कि लोग अक्सर ऑयल से या जो देसी घी है या जो भी है, उसको लेने से परहेज़ करते हैं कि हम कहीं मोटे ना हो जाएं, हमारा वेट जो है वो बढ़ ना जाए। तो आप निश्चित रूप से समझ लीजिए और लोगों को ये जानकारी में लाइए, क्योंकि लोगों को ये जानकारी नहीं है और ये ड्यूटी आपकी ही है, क्योंकि आपको जन समुदाय के साथ सीधा संपर्क में भी रहना है और उनकी स्वास्थ्य को आप देखना है। तो ये आप समझा दीजिए कि जो आपको चाहिए आप अधिक ना लें, लेकिन एक निश्चित मात्रा में जो एक तेल या घी हमें लेना चाहिए, मक्खन हमें लेना चाहिए, वो हम अवश्य लें। जी
बिल्कुल आपका कहना बिल्कुल सही है चौहान साहब। मैं ख़ास तौर पे ये जोर देना चाहूँगा कि हमारे शरीर को फैट के रास्ते कुछ एनर्जी ज़रूर उत्पादन करना है, नहीं तो हमारे शरीर में कई दूसरी बीमारियाँ हो जाएंगी। विटामिन डी, विटामिन डी की कमी से हमारे हड्डी कमज़ोर होने लगते हैं। विटामिन डी की कमी से कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन रुक जाता है और वो विटामिन डी हमें या तो ये धूप में तभी मिलता है जब हमारे शरीर में फ़ैट मौजूद हो, फ़ैट के सहारे ही है। इसके अलावा विटामिन ए जो हमारी रतौंधी का एक बड़ा कारण है और आँख की अन्य बीमारियों को भी वो जन्म देता है। उसी तरह विटामिन ए, ई जिससे हमारे शरीर में ये यौन क्षमता में कमी आ जाती है, हमारे शरीर स्किन के चिकनापन में कमी आ जाती है, उसकी जो कांति है वो कम हो जाती है, तो ये ज़रूरी है। विटामिन के जो हमारे शरीर में ब्लड कोगुलेशन में यानी रक्त का जो थक्का जमने के कार्य है उसमें मदद करता है, तो ये बड़ा ज़रूरी पार्ट है उसका और ये हमारे फैट के सहारे ही आ सकता है। इसलिए हमें प्रतिदिन कम से कम पंद्रह ग्राम के आसपास हमें चाहिए फैट, जो तेल के रूप में आए या घी के रूप में आए या मक्खन के रूप में आए, किसी भी तरीके से ये हमारे शरीर में पहुंचना चाहिए। यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि तेल घी हमारे लिए ज़रूरी है, लेकिन वो संतुलित मात्रा में। ज़्यादा घी तेल अगर हम लोग खाते हैं, जैसे मांसाहार में लोग बहुत ज़्यादा तेल का प्रयोग करते हैं या पूरी कचौरी हलवा वगैरह में बहुत ज़्यादा तेल घी का प्रयोग करते हैं, फिर वो मोटापा और मोटापा से उत्पन्न होने वाले डायबिटीज़ और ब्लड प्रेशर और हार्ट वगैरह संबंधी बीमारियों को जन्म देता है। हमेशा ध्यान रखिए, संतुलित आहार का मतलब संतुलित आहार, यह नहीं कि किसी चीज़ को बिल्कुल हटा दें या किसी चीज़ को बिल्कुल ही बंद बंद कर दें या उसका अति सेवन करने लगें। हमेशा आप अपने कार्य, आप हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, गांव के लोगों को बताएंगे कि संतुलित आहार उनके लिए ज़रूरी है।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, संतुलित आहार जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। और संतुलित आहार का मतलब जैसा आपने बताया कि वो सभी भोजन के तत्व जो उचित और उपयुक्त मात्रा में हमारे भोजन में सम्मिलित होने चाहिए, जिनकी कमी नहीं होनी चाहिए, वो हमें लेने चाहिए। तो ऐसे भोजन को हम संतुलित भोजन कहते हैं। संतुलन का मतलब ही आप समझ रहे होंगे। और साथ में जैसा डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, विटामिन्स, खनिज लवण और पानी, ये सब हमारे भोजन के जो हैं वो एक कंपोनेंट्स हैं जो हमें निश्चित रूप से एक निश्चित मात्रा में चाहिए। ऐसा नहीं है कि जो लोग रिच हैं तो वो एक ऐसा भोजन करते हैं कि नहीं वो बादाम लेंगे या वो सेब खाएँगे तो उनका वो जो है भोजन होगा वो संतुलित होगा। हम आपको यहाँ बता देना चाहें कि यदि आप बादाम की जगह मूंगफली खाते हैं तो वो मूंगफली भी उसी तरह का काम करती है, और आप जो अगर केले खाते हैं तो वो भी जो आसानी से उपलब्ध हो जाता है वो भी ठीक है। यदि आप एप्पल की जगह अमरूद खाते हैं, एप्पल हंड्रेड रुपये या उससे ऊपर का होता है मान लीजिए कॉस्ट में, तो आप अमरूद खा सकते हैं, चालीस रुपये तीस रुपये किलो आसानी से मिल जाता है। गाँव में तो ख़ासतौर से बहुत इजीली अवेलेबल है। तो ऐसी चीज़ें, साग पात पत्ते जो भी चीज़ें हैं आप अपने डाइट में सम्मिलित करें। तो ये जो है हमारा जो भोजन और संतुलित आहार की जो हम बात है इस लेसन में हमने की है, और ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न के रूप में आपके सामने आ सकता है। आपको विटामिन ए से कौन सी बीमारी, आ, कमी से कौन सी बीमारी होती है ये आपको पता होना चाहिए। विटामिन बी से क्या-क्या होता है ये आपको पता होना चाहिए। जो आप विटामिन सी नहीं लेते तो आपके स्कर्वी हो जाता है, दांत संबंधी बीमारी हो जाती है। साथ में विटामिन डी की कमी से रिकेट्स हो जाता है, सूखा रोग हो जाता है। विटामिन डी की कमी से जैसा बताया कि यौन संबंधी प्रॉब्लम आ जाती हैं, बूढ़ापन जल्दी से आ जाता है। विटामिन के से यदि कमी हो जाए तो आपके जो रक्त की जो थक्का है वो आपका नहीं जमता, और भी कुछ चीज़ें ऐसी हैं। तो ये मुख्य चीज़ें आपको पता होना चाहिए। साथ में आपको पता होना चाहिए कि खनिज लवण में भी जैसे कि आपका आयरन आप नहीं ले रहे हैं, आयरन की कमी हो गई तो आपको निश्चित रूप से रक्तअल्पता हो सकती है, यानी कि खून की कमी हो सकती है। और आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है, गले में जो एक बड़ा सा वो निकल आता है तो वो उसकी कमी है जिससे मतलब थायराइड बढ़ जाता है। तो इस तरह की बीमारियाँ और ये सब चीज़ें आपको सामान्य जानकारी में बिल्कुल होनी चाहिए, जिन पर प्रश्न भी आपको पूछे जाएंगे। योग और व्यायाम पर हम यहाँ बात करते हैं। डॉक्टर साहब ने बताया कि योग और व्यायाम आज के समय में बहुत महत्वपूर्ण है और योग के माध्यम से आप आज जैसा कि चाल चलन में भी है, अब सभी लोग योग से अवेयर भी हो रहे हैं, तो आप अपने जो लोग आपके साथ उपचार के लिए आते हैं, आपसे मिलते हैं, आपको अपनी समस्याएं बताते हैं, तो आप उनको एक रूटीन योग का सिस्टम बता करके, जो कि आपकी बुक में बताया गया है, उसके माध्यम से उनको जानकारी दे सकते हैं, उन्हें ठीक रख सकते हैं। साथ में कुछ ऐसे योग के विषय में भी चर्चा की गई है, जो योग अभ्यास कराने के पश्चात आप सामान्य रोग उनको ठीक कर सकते हैं, उनका प्रबंधन कर सकते हैं। तो डॉक्टर साहब, यहाँ हमने जो प्रथम प्रश्न पत्र हमारा था उसकी हमने चर्चा की, आधारभूत जीव विज्ञान। आधारभूत जीव विज्ञान के साथ हम सेकंड पेपर पर आते हैं, जो इस कोर्स का बहुत ही महत्वपूर्ण बिल्कुल प्रश्न पत्र है।
भाग है हाँ। बिल यह कोर्स का ही नहीं बल्कि मैं तो कहूँगा कि ये हमारे स्वास्थ्य समस्या का बड़ा महत्वपूर्ण भाग है, क्योंकि अभी सबसे ज़्यादा अगर हम पूरे हेल्थ लोड को अगर देखें कि कितना बीमारियों का लोड हमारे कंट्री पर है, तो उसमें सबसे ज़्यादा लोड अभी मातृत्व से संबंधित रोगों का है और बच्चों से संबंधित रोगों का है।
और
इसलिए भी हमारे यहाँ मातृ मृत्यु दर और शिशु मृत्यु दर अधिक है। उसे कम करने की दिशा में हमको लगता है कि ये पाठ्यक्रम बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। इस पे चर्चा होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, तो जैसा आपने बताया कि हमने इस पे काफ़ी अच्छा काम किया है और maternal and child health care इसका नाम है।
खा जी। जी जी।
तो किस तरह से माँ की जो समस्या है उसको हमने यहाँ इसमें दिया है, जो कि हमारे जो कार्यकर्ता हैं उनको ये जानना चाहिए।
तो बिल्कुल, आपका प्रश्न बिल्कुल सही है। तो इसलिए हमने इस पूरे विषय को पाँच छः भागों में बांट दिया है। एक तो ये है कि गर्भ और गर्भावस्था से संबंधित काम, जो बीमारियां, परेशानियां, जो कॉम्प्लिकेशंस आते हैं, उसमें हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता क्या भूमिका अदा कर सकते हैं। तो इस टॉपिक पे इसमें इसमें पहला ही ये रखा हुआ है कि प्रसवकालीन और प्रसवोत्तर का परेशानियां क्या-क्या हैं और इस इस अवधि में के दौरान क्या-क्या परेशानियां आती हैं और उनका समाधान हम लोग कैसे करेंगे। तो इसकी चर्चा हम लोग करते हैं थोड़ी सी। ये प्रसवकालीन, प्रसव के दौरान हम लोग जब खास करके एंटीनेटल चेकअप जिसको अंग्रेजी में कहते हैं हम लोग, यानी प्रसव काल की देखभाल, ये बड़ा महत्वपूर्ण भाग है। इसे हम लोग तीन अलग-अलग भाग में बांटते हैं। एक जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर या का देखभाल, यानी पहले तीन महीने में जो गर्भावस्था की देखभाल होती है उस पर। दूसरा है जो दूसरे तीन महीने यानी तीसरे तीन से छः महीने के बीच के दौरान, और फिर आखिरी तीन महीने के दौरान कुल नौ महीने के पूरे कार्यकाल को हम लोग इसमें बांटते हैं। इस दौरान कई परेशानियां होती हैं, तो उनकी चर्चा हम लोग संक्षेप में यहाँ पे करेंगे, जो उसमें किताब में चर्चा भी की गई है और उससे संबंधित प्रश्न भी पूछे जाएंगे। तो पहला तीन महीना जैसे ही मालूम होता है कि हमारा महीना इस महीने का जिस तारीख को आने वाला था वो नहीं आया, तो हमें अलर्ट हो जाना होता है। हमें ये बताना है, पता करना है गांव में कि कौन सी महिला गर्भवती हुई है। उसे हम लोग अपने स्वास्थ्य केंद्र पर ले जाते हैं, उनका परीक्षण करवाते हैं, उनका ब्लड प्रेशर दिखवाते हैं, उनकी और छोटे-छोटे जो देखभाल जांच हैं वो करवाते हैं, और टीकाकरण का काम उस समय से ही शुरू हो जाता है। खास करके टिटेनस टॉक्सॉइड का टीका हम लोग लगवाते हैं। कुछ बुनियादी जांच ब्लड ग्रुप से संबंधित, चूँकि ब्लड ग्रुप भी एक बड़ा महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, क्योंकि आर एच निगेटिव की जो महिलाएं होती है उनके जो बच्चे होते हैं उनको एरिथ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस से जूझना पड़ता है, तो इसकी जांच कराकर उसके प्रतिरक्षण का उपाय हम लोग पहले से कर लेते हैं। जो महिला के पति हैं उनकी भी जांच कुछ होनी चाहिए, खास करके जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीजेज हैं उनके बारे में उनकी जांच हो जानी चाहिए ताकि बच्चे तक वो बात न पहुँचे। खास करके सिफिलिस से अगर कोई पेशेंट पीड़ित है तो बच्चे तक वो ट्रांसप्लासेंटल रूट से वो बीमारी पहुंच जाती है और अनेक जन्मजात विकृतियां पैदा करती है। तो इन चीज़ों का जांच होना चाहिए। फिर इस बीच में नियमित रूप से ब्लड प्रेशर की जांच, ब्लड शुगर की जांच, ये दो जांच तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देखा गया है कि प्रसव काल में ब्लड शुगर बढ़ जाया करता है। बहुत से डायबिटीज़ सिर्फ प्रसव काल में महिलाओं का होता है। ब्लड प्रेशर का बढ़ा बढ़ जाना एक्लेम्पसिया और प्री एक्लेम्पसिया पैदा करता है, जिसके कारण भी हमारे यहाँ मैटरनल मोर्टेलिटी रेट काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन इसे हम लोग देखभाल करके इसका उचित चिकित्सकीय समाधान करके हम लोग इन परेशानियों से निजात पा सकते हैं। तो पहला प्रथम काल में थोड़ा रेस्ट की ज़्यादा ज़रूरत होती है, हम लोग महिलाओं को सलाह देते हैं कि आराम से रहना है। दूसरा जो तीन महीने का पीरियड है, इस पीरियड में हम लोग कुछ व्यायाम भी हम लोग सजेस्ट करते हैं। गांव में बहुत से लोगों को दिमाग में ये बात बैठा हुआ है कि व्यायाम वगैरह करने से ये एबॉर्शन हो जाता है, तो इस संदर्भ में भी जानकारी थोड़ी संतुलन ज़रूरी ज़रूरी है इस चीज़ का। कुछ आसन ऐसे हैं जो हमें गर्भावस्था में और ख़ास करके प्रसव काल में बच्चे के डिलीवर करने में बड़ा मदद करते हैं, उन आसनों की जानकारी उनको देनी चाहिए। और ये दूसरे खास करके पहले से लेकर के छठे महीने तक यानी सेकेंड ट्राइमेस्टर तक हम लोग इन बातों को ध्यान में रखते हैं। फिर थर्ड ट्राइमेस्टर के दौरान क्या क्या देखभाल करनी है, कितने काम अलाउ करने हैं, इस बीच में आयरन कैल्शियम की गोलियां देनी है। बहुत सी दवाइयाँ हैं जो गर्भकाल में नहीं दी जाती है, तो इस बात की जानकारी रखनी है। चिकित्सक से सलाह लिए बिना कोई भी औषधि महिलाओं को नहीं लेना है। खास करके गांव में लोग दवा की दुकान से जाकर दवाइयाँ ले लेते हैं और कुछ खा लेते हैं, बुखार लग गया, सर्दी हो गया, ये हुआ। ये गर्भावस्था के दौरान तो बिल्कुल सख्ती से अगर दिमाग में महिलाओं को बैठा दिया जाए तो वो दवाइयाँ नहीं लेंगी, उन्हें चिकित्सक तक ले जाना है, उन्हीं दवाइयों की सलाह देनी है जो उनके बच्चों में जन्मजात विकृतियाँ पैदा न करें। तो पहले टॉपिक में इन्हीं सब चीज़ों की चर्चा की गई है, कब टीकाकरण करवाना है, कब चिकित्सक के पास जाना है, कब अल्ट्रासाउंड की जांच करानी है, कौन-कौन से रक्त जांच करवाने हैं और उनकी देखभाल कैसे, घर का वातावरण कैसा बना करके रखना है, कौन-कौन सी औषधियाँ लेनी है, ब्लड प्रेशर पे नियंत्रण रखना है, इन चीज़ों की चर्चा उसमें की गई है। उस, उन, उन्हें गंभीरतापूर्वक पढ़ लें और उसके जो प्रश्न हैं उन प्रश्नों के उत्तर आप लोग लिख करके भी देखें, कुछ कन्फ्यूज़न हो तो अपने सेंटर जहाँ पे ये हो वहाँ पे ये करें। दूसरा टॉपिक जो इसमें ख़ास तौर पे दिया गया है वो है स्तनपान का। जब बच्चा डिलीवर हो गया, हम लोग पहले टॉपिक में एक बात छूट गई कि जब बच्चा पैदा हो होने का है तो उसे हमेशा हॉस्पिटल डिलीवरी के लिए प्रमोट करते हैं। गांव में चिकित्सा की बजाय, गांव में डिलीवरी की बजाय हम लोग ये प्रमोट करते हैं कि वो अस्पताल में जाएं, वहाँ पे अपना प्रसव का कार्यक्रम अपना करवाएं ताकि सुरक्षित जच्चा बच्चा निकल सके।
दूसरा उसके बाद जो ज़रूरी चीज़ है वो है स्तनपान का। स्तनपान भी बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि बच्चे के लिए स्तनपान ही सर्वोत्तम आहार है। माँ का दूध से बढ़िया आहार कोई भी किसी तरह का ये नहीं है। तो कैसे दूध पिलाना है, किस कंडीशन में रखना है, बर्पिंग क्या होता है, ये सब छोटे छोटे टॉपिक आपकी किताब में दी हुई है जिसमें बताना है। बच्चे को ज़्यादा दूध नहीं पिलाना है, धीरे धीरे उसके पेट की कैपेसिटी को कैसे बढ़ाते हैं, माँ का दूध पिलाने के बाद स्तन को कैसे साफ़ करना चाहिए, इन सबों की उसमें चर्चा की गई है। बोतल से दूध पिलाने को हम लोग प्रमोट नहीं करते जब तक कि कोई ख़ास कंट्राइंडिकेशन नहीं हो कि नहीं स्तनपान नहीं कराना है, कुछ बीमारी है, छाती में इन्फेक्शन है या इस तरह की बात है, तो अदरवाइज़ हम लोग बोतल के दूध को प्रमोट नहीं करते, क्योंकि उस शिशु के लिए माँ के दूध से सर्वोत्तम दूसरा कोई आहार नहीं है। इसकी पूरी चर्चा की गई है, इसे आप अच्छे से पढ़ लेंगे और उनके प्रश्नों के उत्तर भी आप ढूंढेंगे। इसके अलावा इस कार्यक्रम में और भी इस ये विषय दो में बहुत से और भी जो राष्ट्रीय कार्यक्रम हैं उनकी चर्चा की गई है। अभी हमारे यहाँ कुल लगभग 24 राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम चल रहे हैं, जिसमें आयोडीन डेफिशिएंसी को दूर करने का नेशनल टीकाकरण प्रोग्राम है, ट्यूबरकुलोसिस इरेडिकेशन प्रोग्राम है, ये सारे प्रोग्राम की उसमें संक्षिप्त चर्चा की गई है। आपकी जानकारी होगी तभी आप उन चीज़ों को प्रमोट कर सकेंगे और अपने ये जो आपके कांटेक्ट में आते हैं पेशेंट, जो कांटेक्ट में आते हैं गांव के लोग, उनको आप इसका लाभ पहुंचा पाएंगे। क्योंकि बहुत से लोग इन को मालूम ही नहीं है कि सरकार के द्वारा कितने राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम चल रहे हैं और उनका लाभ हम कैसे उठा सकते हैं। इन जानकारी
बिल्कुल डॉक्टर साहब, यहाँ जैसा कि आपने बताया कि ये सारी जो लोगों को जानकारी होनी चाहिए और ये लोगों की जानकारी कैसे मिलेगी, ये जो हमारे जो स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं यदि ये उस जानकारी को उनके पास तक लेकर के जाएं, क्योंकि जो नेशनल हमारे ये प्रोग्राम्स हैं, चाहे वो इम्यूनाइजेशन का हो, चाहे हमारे ट्यूबर ट्यूबरक्लोसिस का हो या और भी कोई प्रोग्राम हो, तो इनकी जानकारी लोगों को जब होती है तो उन बीमारियों पर निश्चित रूप से नियंत्रण हो जाता है और वो इजीली फिर मतलब उसको कर पाते हैं, कंट्रोल कर पाते हैं।
लेकर जाएंगे। चौहान साहब, मैं आपको बताता हूँ, मैं जो गांव में काम कि मैंने काम किया है और मुझे मालूम है कि बहुत से लोगों को मालूम ही नहीं है कि ये कार्यक्रम लेप्रोसी प्रोग्राम चल रहा है, ट्यूबरकुलोसिस इरेडिकेशन प्रोग्राम चल रहा है।
जी।
क्योंकि मीडिया और इन चीज़ों के सहारे सरकार प्रमोट करती है अखबारों में, लेकिन हमारे गांव में पढ़े लिखे लोग कम हैं, उन लोगों को इनकी जानकारी नहीं है, वो पहुंच नहीं पाते।
वहाँ तक वो चीज़ पहुँच ही नहीं पाती। बिल्कुल।
जो और जो दूसरे कार्यकर्ता लोग हैं, पैरामेडिकल स्टाफ जो हॉस्पिटल के हैं, वो भी गांव तक इन चीज़ों को पहुंचा नहीं पाते, क्योंकि पैरामेडिकल स्टाफ की भी कमी है हमारे यहाँ, जैसे चिकित्सक की कमी है, उस क्रम में ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता इन चीज़ों को बिल्कुल जन जन तक पहुंचा सकते हैं। इसलिए मुझे बड़ी उम्मीद है कि ये राष्ट्रीय कार्यक्रम के सफल कराने में हमारे राष्ट्र ये स्वास्थ्य कार्यकर्ता बड़ी भूमिका अदा करेंगे।
बिल्कुल सर, ये निश्चित रूप से बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं, न कि केवल एक ही राज्य में बल्कि सभी उन राज्यों में, और सरकार इनका पूरा सहयोग ले सकती है।
सभी राज्यों में।
सरकार जो है इनके साथ में मिलकर के काम कर सकती है।
जी, अगर ये कार्यक्रम बिहार में जैसे ये शुरू हुआ है, अगर ये सफल होता है तो मुझे उम्मीद है कि इसका डुप्लीकेशन अगर अन्य राज्यों में हो तो वो बहुत सफल होगा।
अन्य राज्यों में भी होता है। बिल्कुल बिल्कुल, आपने बिल्कुल ठीक कहा। तो ये इस तरह से आप निश्चित रूप से बहुत इम्पोर्टेंट ये पेपर हमारा है, जिसमें कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम, परिवार कल्याण कार्यक्रम, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है।
हाँ, परिवार कल्याण कार्यक्रम भी हमारी सरकार की तरफ से चल रही है। ख़ास तौर पे जो ये परिवार नियोजन का कार्यक्रम, कॉपर टी इंसर्शन का कार्यक्रम और भी जो है डिपो वगैरह, डिपो प्रोवेरा वगैरह का कार्यक्रम, ये सारे कार्यक्रम को हम लोग प्रमोट करके संतुलित परिवार को रख करके हम लोग बहुत सी बीमारियों, बहुत सी परेशानियों, खास करके मैटरनल मोर्टेलिटी और चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट को काफ़ी घटा सकते हैं। इस दौरान हम लोग स्वास्थ्य कार्यकर्ता का कुछ खास दायित्व तो होता है, इसकी चर्चा भी एक अलग से चैप्टर बना करके उसमें की गई है कि स्वास्थ्य कार्यकर्ता इसमें क्या-क्या भूमिका अदा कर सकते हैं। परिवार कल्याण कार्यक्रमों में उन्हें सरकार के जो कार्यक्रम हैं उनकी जानकारी दे करके उन्हें उन कार्यक्रमों का लाभ उठाने के लिए उसे फैसिलिटेट करके, राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रमों में फैसिलिटेट करके, स्तनपान के बारे में बता करके, प्रसव और प्रसवकालीन और प्रसवोत्तर कार्य में होने वाली परेशानियों के लाभ के बारे में बता करके, उन परेशानियों से बचा करके हम लोग इन चीज़ों को बचा सकते हैं।
तो साथियों, निश्चित रूप से आपको ये जो डॉक्टर साहब ने अभी बताया आपको कि कितना इम्पोर्टेंट ये हमारा सब्जेक्ट है और इसके टॉपिक्स हैं, जिसमें कि आप सरकार के साथ मिलकर के एक बहुत बड़ा रोल जो है प्ले कर सकते हैं। और सरकार को भी निश्चित रूप से इन सभी स्वास्थ्य कर्मियों को साथ लेकर के जब चल रहेंगे तो निश्चित रूप से अपने स्वास्थ्य के मिशन में वो कामयाब भी होंगे। और अब मैं आपको ये बता दूँ कि किस तरह के प्रश्न इसमें पूछे जा सकते हैं। जैसे प्रसवकालीन तथा प्रसवोत्तर अवधि के दौरान महिला की देखरेख, इस पर एक बड़ा लंबा क्वेश्चन बन सकता है। स्तनपान पर निश्चित रूप से एक प्रश्न आपको आना ही आना है कि वो बहुत महत्वपूर्ण है, चूँकि तो लाभ के विषय में ज़्यादातर पूछने की संभावना इसमें रहती है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। एक एक लिस्ट आपसे वो पूछ सकते हैं कि मतलब कितने राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम हैं, उनकी एक विवेचना कीजिए, उस पर प्रकाश डालिए, उल्लेख कीजिए या चार के नाम बताइए, इस तरह का क्वेश्चन इस पर बनता है। परिवार कल्याण कार्यक्रम, इसमें भी बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन बन जाता है, क्योंकि ये हमारी फैमिली प्लानिंग से संबंधित होता है और ये जानकारी आपको बिल्कुल होनी चाहिए। तो महत्वपूर्ण टॉपिक भी है। तो टॉपिक तो यूँ सभी महत्वपूर्ण है, लेकिन कुछ टॉपिक जो है वो ज़्यादा अपनी इम्पोर्टेंस रखते हैं। तो इसमें आपको परिवार कल्याण से संबंधित किस किस तरह की जो है इसमें जो यूज़ की जानी चाहिए टिप्स और कैसे आप अपने परिवार को सुखमय जीवन बना सकते हैं, रख सकते हैं, ये जानकारी इसमें आपसे पूछी जा सकती है। और स्वास्थ्य कार्यकर्ता की जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, यदि हम उसकी बात करें तो वो भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि कई बार स्वास्थ्यकर्ता को अपना जो दायित्व है उसकी जानकारी का आभास नहीं होता। वो काम तो बहुत करता है, लेकिन उसको ये जानकारी होनी चाहिए कि उसकी भी जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो इसके बारे में भी एक अच्छा प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। तो डॉक्टर साहब, यहाँ हमने बहुत ही महत्वपूर्ण अपने विषय नंबर दो पर चर्चा की और विषय नंबर तीन जो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, रोगों एवं आपातकालीन स्थितियों का निवारण व प्रबंधन। तो इस पर यदि हम बात करें तो देखें तो इसमें भी कई बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक्स और सब टॉपिक्स हैं और ख़ास तौर से इसमें जीवन बचाव की बात जो है कई जगह आती है। तो वो वास्तव में महत्वपूर्ण भी है कि एक जो प्राथमिक चिकित्सा देने वाला जो हमारा स्वास्थ्य कर्मी है उसको ये सारी जानकारी बिल्कुल होनी चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले हमारे जो ये शिक्षार्थी हैं, जो इनके लिए बताइएगा कि संक्रामक रोग जो हैं वो किस तरह से हमारे सामने आते हैं और किस तरह से इनका बचाव करना चाहिए।
आपने बिल्कुल सही सवाल पूछा है चौहान साहब। मैं बताना चाहूँगा ख़ास तौर पे, क्योंकि आपातकालीन स्थितियों में गाँव में, सुदूर गाँव में रहने वाले लोग हैं, उनके लिए आपातकालीन स्थिति बड़ी भयंकर होती है। किसी को आप कल्पना कीजिए कि बिल्कुल गाँव में किसी को पेट में दर्द हुआ अचानक, न उसके आसपास में कोई डॉक्टर है और दूर दूर तक उसके कोई डॉक्टर नहीं है। खास करके अगर आप ग्रामीण और अति पिछड़े क्षेत्रों में जाएंगे, शहरों की बात मैं नहीं करता, तो उन्हें चिकित्सक तक पहुंचना भी एक दुर्लभ काम ये होता है। वैसी स्थिति में हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकते हैं। इस पूरे टॉपिक को हमने कई भागों में बांटा है। उसमें एक तो संक्रामक रोग है और संक्रामक रोग को हमने दो भागों में बांटा है, क्योंकि संक्रामक रोग में कई बीमारियां हैं जो हुआ करती है, तो एक बड़ा मोटा चैप्टर हो गया था, इसलिए हमने उसको दो भागों में बांट दिया था। तो इसमें वे सब बीमारियां हैं, संक्रामक बीमारियां उनको कहते हैं जो एक से दूसरे लोगों तक पहुंचता है, जो जैसे हम इन्फेक्शस डिजीज़ कहते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज़ कहते हैं। तो ये जैसे ट्यूबरकुलोसिस है, खसरा है, हैजा है और कितनी सारी बीमारियां हैं, साल्मोनेला है, शिगेला का इन्फेक्शन है, ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनकी पूरी सूची दी गई है और उनसे विषय वाइज एक एक चैप्टर को उसमें कवरेज किया गया है।
यानी कि हम कह सकते हैं कि जो बीमारियां एक किसी रोगी को होती हैं, यदि वही बीमारी जब दूसरे रोगी को पहुँच जाती हैं, उनका जो संचरण है वो उन बीमारियों को हम कहते हैं संक्रामक रोग।
तो हाँ, मोटा मोटी आप इस बात को कह सकते हैं।
जी।
वास्तव में तीन या चार चीज़ें कहें तो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, बैक्टीरियाज, वायरस, फंगस, ये सब चीज़ें हैं जो एक से दूसरे तक पहुंच जाता है बहुत आराम से।
जी। जी।
तो इन चीज़ों को हम लोग जानकारी के द्वारा, उनके रोकथाम के उपायों के द्वारा, सफाई रख करके किन किन चीज़ों से ये फैलती है इसके बारे में जानकारी करके, जैसे बहुत सी बीमारियां हैं जो वाटर बॉर्न डिजीज़ है, वो पानी से फैलता है, जैसे जॉन्डिस है, हैजा है, दस्त की और दूसरी बीमारियां हैं, ये सब हमारे फीकल ओरल रूट से फैलता है। वो पानी में जा कर के मिल गया, गंदा पानी हम लोग पी लिए, उसके साथ हमारे साथ आ गया, खुला में रखा हुआ भोजन हमने कर लिया उसके द्वारा आ गया। इस तरीके से ये बीमारियां फैलती है। अगर हमारी जानकारी हो तो हम लोग हाथ साफ करके खाने का रखेंगे, खाना ढक करके रखने के बारे में लोगों को बताएंगे, ताज़ा खाना खाने के लिए लोगों को बताएंगे, इन चीज़ों के। इसके अलावा बहुत से हैं जो सांस के द्वारा फैलता है, जैसे टीबी का मरीज है जो इन्फेक्शस स्टेज से गुजर रहा है, तो जब वो खांसता है तो उसकी खांसी के साथ उसकी हवा में बहुत से बैक्टीरिया जाते हैं जो किसी भी ससेप्टेबल पर्सन को पकड़ करके फिर उसे उसके भीतर इन्फेक्शन पैदा करते हैं। ऐसी कितनी बीमारियां हैं, टिटेनस है, अब तो टिटेनस लुप्त प्राय हो गया है, बहुत कम इसकी बीमार लोग मिलते हैं। ऐसी अनेक बीमारियां हैं, प्लेग है, चाहे बहुत से हैं जो सेक्सुअली लिंक्ड डिजीज हैं, जो सेक्स के द्वारा फैलते हैं, तो सेक्सुअल कॉन्टैक्ट्स के फैलते हैं, जिसमें सिफिलिस है, गोनोरिया है, एच I we है, हेपेटाइटिस बी है, ऐसे कितने सारे हैं जो सेक्सुअली लिंक्ड डिजीजें हैं, इनकी पूरी सूची और उसमें चर्चा की गई है किताब में, उसके बारे में जानकारी हो तो लोगों को हम लोग आगाह कर सकते हैं, सावधान कर सकते हैं और उसके द्वारा हम बचने के उपाय भी उन तक पहुँचा सकते हैं। इससे संबंधित सवाल भी आपको उसमें पूछा जा सकता है।
जी।
तो सेक्सुअली लिंक्ड डिजीजेज हैं, इसके अलावा भी कई रूट्स हैं जो फैलने का है, वायरस फैल जाता है, कई अन्य रास्तों से भी वो हमारे पास पहुंच जाता है। पोलियो का वायरस है, वो फीकल रूट, ओरल रूट से हमारे पास पहुंच जाता है। तो इन चीज़ों के बारे में बचने के उपाय, उसके प्रतिरक्षण के उपाय, इन सबों की संक्षिप्त जानकारी उस किताब में दी गई है। उससे संबंधित सवाल भी आपसे पूछे जा सकते हैं। उन्हें गौर से एक एक चैप्टर को टॉपिक वाइज पढ़ना है और इसके बारे में जवाब देना है। ये आपके लिए बड़ा इम्पोर्टेंट होगा और पढ़ करके जब पास करके आप समाज में काम करने के लिए जाएंगे तो भी आपके लिए ये होगा। दूसरा टॉपिक,
यहाँ डॉक्टर साहब बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़ है और निश्चित रूप से ये जो हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ता हैं, ये उसमें बहुत सारे ऐसे कार्यकर्ता होंगे जो अपना पहले से ही वो कुछ ना कुछ उससे संबंधित काम कर रहे होंगे, उनको ये जानकारी में भी होगा, लेकिन उनको अब एक सैद्धांतिक रूप से एक जानकारी ये मिलेगी कि कैसे उनको कौन कौन सी ऐसी बीमारियाँ हैं जो इस तरह से कम्युनिकेबल डिजीज़ के रूप में हमारे सामने आती हैं, या ट्यूबरक्लोसिस यदि किसी को है फैमिली में, परिवार में, तो वो किसी दूसरे अन्य सदस्य को ना फैले तो उसका कैसे मतलब उपचार किया जाए, उसको कैसे रोका जाए, तो ये सारी जानकारियाँ वो देने में सक्षम होंगे निश्चित रूप से।
देखिए, पढ़ाई के साथ प्राप्त की गई जानकारी और जैसे तैसे प्राप्त की गई जानकारी में बहुत फ़र्क होता है, बहुत अंतर होता है, क्योंकि पढ़ाई के साथ जानकारी के साथ ये चीज़ें भी मालूम होती रहती है कि हमें ये चीज़ें नहीं जानी है।
अंतर होता है, बिल्कुल बिल्कुल
जहाँ तहाँ से सुन करके बहुत सी गलत जानकारियाँ भी हमारे दिमाग में आ जाती है और उसे हम लोग प्रैक्टिस करते हैं। कितने सारे अंधविश्वास हमारे गाँव में है, मौजूद है और चल रहा है, पल रहा है, बढ़ रहा है। तो आखिर एन आई ओ एस के द्वारा शिक्षा देने का मतलब तो यही है कि वैसे अंधविश्वासों पर भी रोक लगे और सही सही जानकारी जो वैज्ञानिक रूप से सिद्ध हो चुका है वो हमारे स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं तक पहुँचे।
बिल्कुल।
अगले टॉपिक पे हम लोग आए।
बिल्कुल।
तो अगला टॉपिक जो है वह प्राथमिक उपचार से संबंधित है, जो बड़ा ज़रूरी है। अब क्या होता है कि प्राथमिक उपचार की जानकारी होने से बहुत सी चीज़ों से हम लोग रुक सकते हैं। जैसे कहीं कट गया, किसी को किस जगह पर कट गया तो प्राथमिक उपचार क्या करना है, वहाँ पट्टी करना है, खून बंद करने का उपाय करना है, उसे एंटीसेप्सिस क्या होता है ये मालूम हो, साफ़ सुथरा कैसे रखेंगे, कौन-कौन से एंटीसेप्टिक लोशंस हैं, क्रीम है, उसकी जानकारी हो, लगा के पट्टी करते हैं, दवाइयाँ देते हैं, टिटेनस का इंजेक्शन लगवाने की सलाह देते हैं। तो ये सब जानकारी प्राथमिक उपचार के द्वारा होता है। कोई आदमी डूब रहा है, डूब गया है पानी में, वहाँ से निकाल के लाया है, सांस चल रही है लेकिन उसे सांस लेने में दिक्कत हो रही है, बहुत सा पानी वो निकल गया है, तो उसे पानी को हम लोग कैसे निकालेंगे। आग लग गई, जल गया कोई आदमी, किसी को सांप ने काट लिया, किसी को बिच्छू ने काट लिया, किसी को और दूसरे, आपको मालूम हो कि बहुत सा जो हड्डा वगैरह जिसको कहते हैं वो भी काटने के बाद वो भी जानलेवा हो जाता है। लेकिन अगर हमें मालूम हो कि उसका प्राथमिक उपचार कैसे करते हैं तो हम लोग उसके बचाव कर सकते हैं। बहुत से विषधर सांप हैं जो हमारे गांव में निकलते हैं और बहुत से लोगों को काट लेते हैं। उपचार के अभाव में लोग अंधविश्वास में किसी किसी ओझा गुनी के पास झाड़ फूंक में समय पर बात कर देते हैं। हमारे यहाँ एंटी स्नेक वेनम, लगभग हर सांप का एंटी स्नेक वेनम सर अस्पतालों में उपलब्ध है। वहाँ तक अगर हम यथाशीघ्र पहुँचाएँ कुछ प्राथमिक उपचार करके तो हम सांप काटे हुए मरीजों को जीवन का जीवन बचा सकते हैं। तो ये सब की चर्चा उस प्राथमिक उपचार वाले टॉपिक में की गई है और ये आप उसको पढ़ करके उसके व्यवहार में तो लाएंगे ही लाएंगे, परीक्षा में भी इससे प्रश्न पूछे जाएंगे, उन प्रश्नों का उत्तर आप देंगे और हमको लगता है कि इससे आप जब व्यवहारिक जीवन में आएंगे तो भी आपको इस संबंध में ये हो। मुख्य रूप से बात यहाँ पे एम्फेसाइज करना ये है कि वो प्राथमिक उपचार की कौन-कौन सी विधियाँ हैं, जैसे कहाँ पे एंटीसेप्सिस क्या होता है, ये सांप काट लिया तो उसको कहाँ पे बांधना है, कितनी देर तक बांधे रखना है। ऐसा होता है कि सांप काटने के बाद लोग करते हैं या बिच्छू काट लिया तो ऊपर में बांध दीजिए कपड़ा से खूब कस के और उसके बाद ताकि विष ऊपर नहीं चढ़े। ठीक है, ये उपचार सही है, कुछ समय के लिए। लेकिन अगर आप आधे घंटे से ज़्यादा लगातार बांधे अगर रह जाते हैं तो वो नीचे पैर के भीतर गैंग्रीन बना सकता है, हाथ के भीतर गैंग्रीन बना सकता है और फिर मालूम हुआ कि वो पैर हाथ काटने की नौबत आ जाए। तो उसे आधे आधे घंटे पे उसको फिर खोलना है, ये सब, और जितनी जल्दी हो उतनी जल्दी उपचार केंद्र पर पहुंचना है। तो ये सब प्राथमिक उपचार के अंतर्गत आता है। इन सबों की चर्चा उसमें संक्षेप रूप से की गई है। आप उन्हें पढ़िए, उसका लाभ उठाइए और परीक्षा में उसके उत्तर देने में भी सक्षम बनिए।
डॉक्टर साहब, आपने ये बिल्कुल बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई। कई बार ये देखा गया है, लोग ये तो जानते हैं कि सांप काट लेता है तो उसके जो उस अंग के पास में उसको कुछ दूरी पर बाँध दें, लेकिन कितने देर तक बांधें और किस तरह से बांधना, ये लोगों को जानकारी कई बार नहीं होती। और ऐसी स्थिति में देखा गया है कि वहाँ पर कई बार उनके अंगों को काटना भी पड़ा है, क्योंकि वहाँ का ब्लड सर्कुलेशन ही रुक जाता है।
जी। पड़ जा, पड़ जाता है। जी।
तो ये भी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है, जो कि इस पाठ्यक्रम में भरपूर जानकारी इसकी दी गई है।
जी। चर्चा की गई। हाँ, डूबने के जल, अब जल गया है आदमी, जल जाने के बाद अक्सर लोग क्या करते हैं, जले हुए मरीज को पानी उसके ऊपर नहीं डालना है, पानी नहीं डालना है, गांव में ये अंधविश्वास फैला हुआ है, तो पानी नहीं डालना ये नुकसानदेह है, बल्कि जले हुए मरीज को पानी में बल्कि डुबा देना है, लगातार उसको पानी में जले हुए हिस्से को ये करना है ताकि उसका फफोला वगैरह पड़ने का काम जो है वो कम हो और उसका जलन भी कम हो, मरीज़ की परेशानी कम हो।
बिल्कुल।
ये सारी परेशानियां जो है उसमें सारे वर्णन उसमें बहुत अच्छे। डूब गया कोई मरीज तालाब में डूब गया, अब डूब गया तो उसको कैसे रखना है, सांस नली को ऊपर की तरफ करने का तरीका उसमें बताया गया है। नहीं तो क्या होता है, लोग गोद में ले लेते हैं, गर्दन को नीचे में कर देते हैं और नतीजा ये होता है कि वो सांस लेने में उसको परेशानी होती है। इन सबों की चर्चा उसमें की गई है। इसलिए तो कहा हुआ है कि पढ़ करके की गई पढ़ाई हमेशा बिना पढ़े हुए की प्राप्त जानकारी से बेहतर होता है, क्योंकि किताबों में पूरे अनुभव, कई लोगों के अनुभव और उनके डिस्कशन के बाद कोई भी बात उसमें चैप्टर में आती है। अगले चैप्टर पे हम लोग आते हैं।
बिल्कुल। जीवन शैली संबंधित रोग हमारे इस में बहुत ही महत्वपूर्ण ये टॉपिक भी है और आजकल तो जीवन शैली संबंधित रोग लोगों को बहुत ज़्यादा भी हो रहे हैं, तो किस तरह से इन रोगों पर नियंत्रण पाया जाए, इसमें ख़ास तौर से चर्चा की गई है।
जी। जी। जी।
और ये जो होने वाले रोग हैं ख़ास तौर से, चाहे वो ब्लड प्रेशर की बात हम करें, चाहे वो डायबिटीज़ है, चाहे हमारा अन्य जो है जैसे हार्ट संबंधित प्रॉब्लम लोगों को हो रही है, किडनी संबंधित प्रॉब्लम लोगों को हो रही है, तो जो जीवन शैली हमारी है उसमें जो बदलाव आ रहा है उनकी वजह से ये रोग हो रहे हैं। तो इनमें डॉक्टर साहब क्या आप बताना चाहेंगे?
जी जी, मैं ख़ास तौर पे बताना चाहूँगा, क्योंकि जीवन शैली से संबंधित रोग का मतलब हम लोग कहें कि नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज जिसको कहते हैं, वैसी जो संक्रामक तो बीमारी नहीं है, लेकिन वो हमारे लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। खास करके जब वैज्ञानिक रूप से बहुत से आ, हमारे यहाँ उपाय हो गए, रोगों के लिए बहुत सारे एंटीबायोटिक्स हो गए और रोकथाम के उपायों की भी जानकारी बहुत हो गई। हाथ से धो करके काम करेंगे तो डायरिया, हैजा वगैरह की घटनाओं में काफ़ी कमी आई है हमारे यहाँ। हम लोग कम्युनिकेबल डिजीजेज यानी संक्रामक रोगों पर बहुत दूर तक अधिकार प्राप्त कर लिए हैं, क्योंकि लगभग अधिकांश बीमारियों के लिए उसके एंटीबायोटिक्स और ये सब तैयार हो गए।
लेकिन इसके साथ साथ कुछ नई बीमारियाँ अचानक उत्पन्न होने लगी। अचानक उत्पन्न होने लगी का मतलब हुआ चूँकि पहले लोग संक्रामक रोगों में मर जाया करते थे, तो अब उससे जब हम बचाव कर लिए हैं तो बहुत सी ऐसी बीमारियाँ पैदा होने लगी जो पहले कम हुआ करते थे, जैसे ब्लड प्रेशर का हाई हो जाना, उच्च रक्तचाप, डायबिटीज़ की बीमारी, मोटापा और मोटापा जनित अन्य बीमारियाँ, थायराइड और एंडोक्राइन से संबंधित बहुत सी बीमारियाँ, ये सारी बीमारियों की संख्या अचानक लगा है लगता है जैसे बढ़ गई हो। वजह क्या हुई है? हमारे जो वैज्ञानिक शोध ने हमारे जीवन को इतना कंफर्टेबल बना दिया है कि हम लोग बैठ के काम करना पसंद करते हैं, ईजिली हम लोगों को भोजन उपलब्ध हो जाता है, तो नतीजा है कि जीभ को अच्छा लगने वाला फैट जैसे हम लोगों को बहुत अच्छा लगता है, तो ये फैटी फूड्स और ये सब कई नई बीमारियों को जन्म देता है। ये हमारे जीवन शैली, गलत जीवन शैली के कारण है। गलत जीवन शैली का मतलब हुआ कि हम लोग शरीर से श्रम को उपेक्षित कर दिए हैं, शरीर से श्रम नहीं करते। मानसिक तनाव को थोड़ा ज़्यादा ही बढ़ गया है, उस मानसिक तनाव के कारण बहुत सी बीमारियाँ उत्पन्न होने लगी हैं। तो इन बातों पे खास जोर देने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारे लिए शरीर से श्रम करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना मानसिक श्रम करना। मानसिक श्रम की अधिकता हमारे लिए उतना ही नुकसानदेह है। तो इन सबों की विशद चर्चा उसमें की गई है। उसको अब जिस तरह का लाइफ स्टाइल हम लोगों का होता जा रहा है, जितना फास्ट लाइफ होता जा रहा है, इस फास्ट लाइफ में मानसिक श्रम को बढ़ाते जाना, बढ़ाते जाना, स्ट्रेस लेवल तक ले जाना, कितनी सारी बीमारियों को जन्म दे दिया है। मैं एक बात बताना चाहूँगा कि अब जब वैज्ञानिक लोग आगे शोध करके पहुँचे हैं, किताब में इस पर बहुत चर्चा नहीं है, लेकिन मैं उसको थोड़ा और बताना चाहूँगा उसमें कि थॉट लेवल पे बीमारियाँ पैदा होती हैं। हम जैसा सोचते हैं वैसी बीमारियाँ हमारे यहाँ पैदा होती हैं, और ये बीमारियाँ हमारे भीतर डायबिटीज़ और इन चीज़ों के जनन में बड़ा सह, ये होता है, सहयोगी होता है। तो मैं चाहूँगा कि इस चीज़ की, उस टॉपिक पे आप लोग पढ़ें और जीवन शैली से संबंधित जो उपचार बताए गए हैं उन उपचारों की भी चर्चा आप, आपकी जानकारी में हो और जिन्हें आप आम लोगों तक पहुँचाएँ, ताकि आम लोगों के लाइफ स्टाइल में जो बहुत सी भ्रांतियाँ हैं, अधिक पैसा कमाने की होड़, बहुत ये बहुत मानसिक रूप से सुबह से शाम तक कुर्सी पर बैठ के काम करने का लोड, कंप्यूटर पर लगातार काम करने का लोड, ये सब नई बीमारियों को जन्म देता है। आँख से लेकर के हमारे सारे सिस्टम, खास करके एंडोक्राइन सिस्टम, सर्कुलेटरी सिस्टम, ये हमारे सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ये सब पर प्रभाव डालता है। और सबसे जनित बीमारियां, स्ट्रोक, ये सब लकवा मारना, ये सब चीज़ें इसी से पैदा हो रही हैं। इन पर चर्चा की गई है, आप लोग इसे पढ़ें, उनके उत्तर को ढूंढें।
और परीक्षा में अच्छे अंक लाएँ ताकि आपके व्यवहारिक जीवन में भी आप ये कर सकें।
तो ये जीवन शैली संबंधी रोग की बात थी और ये इसके पश्चात औषधि विज्ञान तथा औषधि प्रतिक्रिया, ये भी ड्रग रिएक्शन जो है ये बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है।
ये
इसमें कुछ निश्चित औषधि जो ड्रग्स हैं उनको परमिशन दी गई है आप लोगों के लिए। ध्यान रखें कि आप अपनी सीमा से ऊपर न जाएं, आप अननेसेसरी कोई भी बिना सोचे समझे किसी को इंजेक्शन न दें।
जी।
चिकित्सक की सलाह से उसके मार्गदर्शन में आप काम करें, ये बात खास तौर से ध्यान रखने की है। और एक चीज़ और ध्यान रखने की, यदि कहीं किसी तरह की कोई ऐसी स्थिति आप महसूस करते हैं, इमीडिएटली अपने सीनियर जो चिकित्सक हैं उनसे आप सीधा संपर्क करें और उस रोगी को इमीडिएटली उसके पास ले जाएं। वैसे भी कई बार बड़ी समस्याएं गंभीर हो जाती हैं क्योंकि ये जो हमारा शरीर है इसमें कई तरह के केमिकल्स और भी आजकल हमारे शरीर में जा रहे हैं किसी न किसी माध्यम से, तो जो और जो ड्रग्स हम लेते हैं कई बार इस तरह की प्रतिक्रियाएं वो उत्पन्न करने लगते हैं। और जो हमारा लास्ट जो हमारा इसका लेसन है, यूनिट है, वो है आपातकालीन स्थिति प्रबंधन। तो आपातकालीन जैसे आपने प्राथमिक उपचार की बात अभी आप चर्चा हुई आपके साथ में, और इसमें आपने पढ़ा भी होगा कि किस किस तरह से प्राथमिक उपचार करना चाहिए। तो आपातकालीन स्थिति में भी ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें जैसे एक्सीडेंट हो गया या कभी कोई ऐसी बाढ़ आ गई, ऐसी स्थिति हो जाती है जहाँ पर बहुत सारे लोग एक साथ उस स्थिति में आ जाते हैं। तो उन सब का भी किस तरह से प्रबंधन किया जाए, कैसे उनको स्वस्थ किया जाए, कैसे सहयोग किया जाए, कैसे उसको निभाया जाए और उस स्थिति में आप कैसे प्रबंधन करें, ये आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका यहाँ पर है। क्योंकि कई बार ऐसी आपदाएं आ जाती हैं, उसमें एक महत्वपूर्ण रोल आपका सरकार के साथ साथ बन जाता है। तो आप स्वास्थ्यकर्मी के रूप में अपना ठीक से ये निभा सकते हैं। तो इसमें जो ख़ास तौर से जो अच्छे और बड़े प्रश्न बनते हैं वो आपातकालीन स्थिति और प्रबंधन पर एक बड़ा क्वेश्चन बन जाता है। छोटे छोटे प्रश्न तो इनमें सभी में निश्चित रूप से आपको मिलेंगे, जो शॉर्ट क्वेश्चन हम जिनको कहते हैं, तो ये आपको मिलेंगे। साथ में आपको जो मल्टीपल चॉइस वाले जो क्वेश्चन है वो आपको मिलेंगे। तो इसके माध्यम से आप अपना ये तैयारी कर सकते हैं। जीवन शैली संबंधित जो, चाहे वो हृदय रोग की बात करें हम, चाहे वो डायबिटीज़ की बात करें, चाहे हम अभी जैसे डॉक्टर ने बताया उच्च रक्तचाप जिसे कहते हैं हाई ब्लड प्रेशर, इसकी बीमारी भी बहुत ज़्यादा लोगों को देखने में मिल रही है। और डायबिटीज़ भी बड़ी कॉमन होती जा रही है और सबसे बड़ा इसका कारण स्ट्रेस है। तो स्ट्रेस को फ्री करने के लिए आप अपने जो भी छोटी मोटी चिकित्सा जो आपको बताई जाती है प्राथमिक उपचार, वो करने के साथ ही यदि आप उनको यौगिक प्रबंधन उनका करें, यानी योग के माध्यम से अभ्यास करा करके उसको ठीक करें, तो वो आपके लिए बहुत हितकर और स्वास्थ्य के लिए भी, उन लोगों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। यहाँ पर इस पर भी आपसे निश्चित रूप से प्रश्न पूछा जाएगा कि किस तरह से आप जो है आ, कुछ बीमारियाँ हैं और उसका जो है योग से प्रबंधन करेंगे। और ये तो आपको अब क्लियर हो ही चुका है कि आपके तीन पेपर हैं और तीनों पेपर के सेवेंटी सेवेंटी मार्क्स हैं, जिसमें जो थर्टी मार्क्स हैं बाकी आपके असाइनमेंट्स के हैं जो कि आपके हो चुके हैं, और प्रैक्टिकल का बाकी जो मार्क्स हैं वो भी आपको पता ही है। तो प्रैक्टिकल आपका उन्हीं डेट्स के आसपास रहेगा और आपको उसके बारे में इन्फॉर्मेशन समय समय पर उपलब्ध करा दी जाएगी। तो आप अपनी तैयारी कीजिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मेरी तरफ से डॉक्टर देवेश चंद्र मिश्रा जी की तरफ से बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार। नमस्कार।